सोच ईमानदार, काम दमदार। सोच ईमानदार, काम दमदार। बड़ी सोच, बड़ा बिजनेस। यानी बोल सकता हूं कि पूरे इंडिया में धूम मचा देने वाला प्लान हमारे पास है और बहुत लोगों को हजम नहीं होता है सही से कि ज्वाइनिंग सोलह सौ रुपया, वो भी प्रोडक्ट के साथ होम डिलीवरी फ्री और इनकम मैचिंग का पंद्रह सौ रुपया से लेकर के तैतीस हजार रुपया पर डे। बहुत बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग भी कंफ्यूज हो जाएंगे, लेकिन सर कंफ्यूज होने के ज़रूरत नहीं है, क्योंकि भगवान किसी को करोड़ों रुपया नहीं देते हैं आके दरवाजे पर कि भाई दरवाज़ा खोलो मैं एक करोड़ लेके आ गया। लेकिन हाँ, यहाँ पर हर किसी को करोड़ों रुपया कमाने का मौका, अवसर, चांस जरूर देते हैं, जरूर देते हैं। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि ज़्यादा दिमाग लगाने के ज़रूरत है नहीं, क्योंकि जिसने समझ लिया, सुनिएगा ध्यान से, जिसने समझ लिया वो कमा रहे हैं और बाकी दुनिया में सब दिमाग चला रहे हैं, बाकी दुनिया में सब दिमाग चला रहे हैं। तो सर यहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा अंग्रेजी और संस्कृत और बड़े-बड़े मैथमेटिक्स का सोल्यूशन करने वाली बात है नहीं। आपको बहुत बड़े डिग्री लेने की जरूरत नहीं है। हाँ, सरकार के बात को तीस साल से लोग नहीं सुन रहे थे कि डायरेक्ट सेलिंग क्या चीज़ होती है, तो सरकार ने समझा कि ऐसे तो लोग समझेंगे नहीं, ये इंडिया के लोग हैं, जब तक कुछ पैसा दे के पढ़ाई करेंगे तब समझ में आएगा। जैसे कि पुराने ज़माना में नौकरी में कोई नहीं जाना चाहते थे, नौकर बनना कोई नहीं चाहते थे, और आज जन्म लेते ही सबके मुंह से निकलता है कि नौकर बनूंगा, नौकर बनूंगा, नौकर बनूंगा। और अब्दुल कलाम साहब ने बोले हैं भी कि जब तक हम हमारा समाज में पढ़े लिखे व्यक्ति का सोच नौकर बनने का रहेगा तो पीढ़ी दर पीढ़ी केवल नौकर पैदा होंगे, नौकर पैदा होंगे, नौकर पैदा होंगे, मालिक नहीं पैदा होंगे। तो thanks God, आप लोग को जानकर खुशी होगा कि डायरेक्ट सेलिंग का कोर्स सरकार ने आठवां क्लास से लेके एमए तक में चैप्टर में डाल दिया है और एमबीए के फाइनल सेमेस्टर में बड़े बड़े बुकें डायरेक्ट सेलिंग का पढ़ने पड़ रहा है। अब सोचिए कि जो काम हम आपको रोज़ सुबह सुबह फ्री फोकट में जानकारी दे रहे हैं, वो काम को अब हमारे नेक्स्ट जनरेशन पैसा दे के स्कूल में, कॉलेज में और यूनिवर्सिटी में पढ़ाई कर रहे हैं। और जब वो पढ़ करके आएंगे तो डायरेक्ट सेलिंग में किसी को घर घर जाके, दरवाजे पर जाके, रिक्वेस्ट करके, समझा करके, मोटिवेशन करके, धक्का दे दे के किसी को ज्वाइन नहीं कराया जाएगा। क्यों कि आज नौकरी के लिए, पढ़ाई के लिए, ट्रेडिशनल व्यापार के लिए किसी को धक्का नहीं देना पड़ता है। सरकार कभी नहीं कहता है भाई एवं बहनों जल्दी से पढ़ाई करो, जल्दी से दुकान खोलो, नौकरी पर टाइम से जाओ, कोई नहीं कहता है, सब लोग जाते हैं। तो वो तो फिर उसी तरह से जब पढ़ लिख के डायरेक्ट सेलिंग में आएंगे लोग तो खुद करने लगेंगे, आपको किसी को बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगा। तो ये तो सिर्फ झांकी है, पिक्चर पूरी बाकी है। तो आज मैं बात करूंगा कि हम लोग जब डायरेक्ट सेलिंग के बारे में लोगों को जानकारी देते हैं तो लोग क्यों नहीं ज्वाइन करते हैं, लोग निगेटिव क्यों होते हैं। तो सर या मैडम जी, किसी लोगों का गलत ठहराने से पहले खुद के बारे में ध्यान देना है कि क्या हमने सही तरह से जानकारी दिए। जैसे कि स्वामिनी लाइफ का आज भी पेमेंट सुबह सुबह आ गया और कुछ ही देर में सबके खाते में जाएगा। तो आप सबसे पहले सामने वाला व्यक्ति को ये जानकारी दे दीजिए कि सर आप जो भी काम कर रहे हैं उस काम के साथ अगर आपको रोज का पंद्रह सौ रुपया आपके खाते में आ जाए तो कैसा लगेगा। यानी रोज का पंद्रह सौ भी अगर खाते में आता है तो कम से कम पैंतालीस हजार रुपया आपके पास एक्स्ट्रा हो जाएगा महीना में। अगर तीन हजार रुपया आपके खाते में सुबह सुबह आ जाए तो कम से कम नब्बे हजार रुपया हो जाएगा आपके खाते में। आप कृपया ध्यान दीजिए, नब्बे हजार से ज़्यादा लाखों करोड़ बंगला गाड़ी हवाई जहाज के बातें करेंगे तो सब ऊपर से पार हो जाता है, क्योंकि बहुत लोग उन्हीं लोगों के सामने लाखों करोड़ गाड़ी बंगला का सपना बोल के उनको न जाने किस किस कंपनी में ज्वाइन करा दिए थे, लेकिन जिन्होंने ज्वाइन कराए थे उनके पास भी आज बंगला, गाड़ी, घोड़ा है नहीं, तो दुनिया को कैसे देंगे? तो सबसे पहले बात को समझना होगा कि गाड़ी, बंगला, घोड़ा है, दुनिया में जहाज वाला भी हैं, बड़े बड़े डायरेक्ट सेलर के पास खुद का जहाज है, अरबों खरबों रुपया है, ये बात सच्चाई है। लेकिन कोई भी बच्चा पैदा होते हुए तुरंत दाढ़ी मोछ और शादीशुदा और हट्ठा खट्ठा जमान तो हो नहीं जाता है। तो इस तरह से सबसे पहले हमें बढ़िया से जानकारी देना है कि डायरेक्ट सेलिंग के थ्रू सर आपका जो इनकम है उसको बिना कम किए हुए, आपके व्यापार को बिना डिस्टर्ब किए हुए, आपको पढ़ाई को बिना बाधित किए हुए, आप अगर किसी काम को कर रहे हैं उस काम में बिना रुकावट डाले हुए आप यहाँ से कम से कम पंद्रह सौ रुपया रोज भी कमाएंगे सर, तो क्या बुरा हो जाएगा? अगला व्यक्ति को समझ में आएगा। बड़े बड़े बातें करेंगे, नहीं समझ में आएगा। क्यों? हमारा देश नौकर प्रधान देश है, जहां पर 99% लोगों की सोच केवल नौकर बनना, नौकर बनना, नौकर बनना है। तो ये नौकर बनने वाला सोच को आप बोलेंगे कि नहीं जी नौकरी नहीं करो, ये व्यापार छोड़ दो, वो करो, नहीं। डायरेक्ट सेलिंग का काम है कि हर व्यक्ति जो पहले से जो भी काम कर रहे हैं, और हर व्यक्ति चाहे वो पढ़े लिखे हैं या अनपढ़ हैं, सबको मौका दिया है डायरेक्ट सेलिंग। और गवर्नमेंट ने भी ऐलान किया है कि इसमें कोई टर्म एंड कंडीशन नहीं होगा। भारत के कोई भी व्यक्ति डायरेक्ट सेलिंग में शामिल होकर के जीरो लागत से, क्योंकि आप जितना का सामान खरीदते हैं, जितना पैसा भेजते हैं कंपनी के पास, उतना सामान आपके घर पर डिलीवरी हो जाता है और आपका किए हुए काम का अगला दिन ही जो पैसा आपके खाते में चला जाता है। तो थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा फिर से, सोच ईमानदार काम दमदार। जो कंपनी आपका 12 बजे रात तक किया हुआ काम का जो पैसा पूरा के पूरा आपके खाता में सुबह डाल देती है, तो इस कंपनी से बढ़िया आपको कोई भी कंपनी नहीं है। क्यों? बाकी कंपनी में बड़े बड़े वादे, बड़े बड़े कंडीशन, बड़े बड़े सिद्धांत, ऐसा करोगे तो ये दूंगा, ऐसा करोगे तो वो दूंगा, और उनका खुद ही प्लान चेंज हो जाता है, प्रोडक्ट का दाम चेंज हो जाता है। तो बड़े बड़े वादे के चक्कर में नहीं रह रहिए।
हम लोग का और स्वामिनी का एक ही मिशन है कि अगर आपका सौ रुपया के आज इनकम हुआ है तो सुबह ही आपके खाते में सौ रुपया चला जाएगा। इसके लिए आप गाड़ी, घोड़ा, बंगला, टूर फंड, दुनियादारी ले सकते हैं। सेकंड बात, स्वामिनी में जो भी ऑफर है वो फिक्स है। बाकी कंपनी जै जैसा नहीं कि तीस दिन में करोगे तो मिलेगा, नब्बे दिन में करोगे तो ये मिलेगा, नहीं करोगे तो नहीं मिलेगा। लाखों लोग मेहनत करते हैं तीन तीन महीना तक और चंद सौ लोग को ऑफर फाइट होते हैं और बाकी लोग का मेहनत बेकार चला जाता है। लेकिन स्वामिनी में आपका मेहनत कभी बेकार नहीं जाएगा। जिंदगी में जब भी ऑफर हिट करेंगे वो ऑफर आपको मिलेगा। दिन, महीना, साल का कोई भी बाउंडेशन नहीं है। तो एक बार फिर से दोहराना चाहूँगा, सबसे पहले आप किसी व्यक्ति को डायरेक्ट सेलिंग के बारे में जानकारी देते हैं तो पहले उनको बारे में जानकारी लीजिए कि वो व्यक्ति काम क्या कर रहे हैं। उसके बाद आपको सिर्फ इतना ही जानकारी देना है कि सर अगर जो काम आप कर रहे हैं उस काम को बिना बाधित किए हुए ऑनलाइन या घर बैठे बैठे।